अगर आपकी 80-80% तक फलिया पकर करके काली हो गई हैं, तो हम एक साथ पूरी फसल के कटाई कर लें, तो तक कटाई करने के उपरांथ फसल को खेत में ही सूखने के लिए फैला दें, तो दो से तीन दिन सूखने के पश्चात अपने फसल के मणाई कर लें, और उसको साफ करन करने के पश्चात स्वच बूरों में अत्वा कंटीनर में पैक करके रख लें, तो इस प्रकार से अगर आप इस पजाती को प्रयोग में लाते हैं, तता साथ ही बताए गई करियाओं को अमल में लाते हैं, तो एक बहुत ही अच्छी मूं की फसल आप उगा सकते हैं, तथा अच्छा लाब प्राप्ट कर सकते हैं, धन्यवादा